हेलो फ्रेंड्स आपका निकितास की चन में स्वागत है आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ पालक पकोडों की रेसिपी सिंपल सी रेसिपी है पर पकोड़े बहुत ही करारे बनते हैं अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो रेड बटन दबा कर सस्क्राइब कीजिए बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलिए जिससे आपको मेरी नोटिफिकेशन मिलता रहा करेंगे तो पालक पकोड़े बनाने के लिए हम एक बंच मैंने पालक लिया था उसे मैंने धोकर साफ कर लिया है और बारी कट कर लिया है अब साथ में एक चमच जीरा ले रही हूँ इसे हाथों से हम करश करकर दालेंगे जिससे की जीरे का टेस्ट बहुत ही बढ़ी आएंगा नमक मैं स्वादा नुसार ले रही हूँ और साथ ही मैं एक चमच लाल मिच पाड़र दाल रही हूँ आप इस समय इसमें ग्विन चिली भी दाल सकते हो करश करकर और लसन हमें बिल्कुल बारी कूट कर लेना है अगर चाहो तो लसन के हम पेस्ट भी दाल सकते है अगर हमें लसन की पेस्ट अलग से बना कर रखिये तो तो अब मैं दा रही हूँ सोप और धनिया मैंने करश करकर रखा है वही मैं इसमें यूज़ कर रही हूँ यह मैं अक्सर घर पर बना कर ही रखते हूँ और एक फिंच इतना हमें हिंग लेना है इस पकड़ों मैंने हिंग का यूज़ किया है अजवान का नहीं किया है क्योंकि मुझे अजवान का फ्लियर पसंद नहीं आता है पालक के पकड़ों में तो देखिए, अब इसे हम अच्छे से mix कर लेंगे, तो हातों से हम बिलकुल properly अच्छे से mix कर लेंगे, जिसे कि नमक और मसाले पालग को अच्छे से लग जाएं, तो इसके बाद मैं हम इसमें बेसन अड़ करेंगे, तो बेसन हमें जितना हमने पालग लिया है, उससे double हमें लगता है पर हमें इसे एक साथ नहीं दालना है थोड़ा थोड़ा करकर यह दालना है बैटर इस तरह से बनना चाहिए कि बस पालक के पत्तों पर बेशन के कोटिंग हो जाना चाहिए तो मैं पहले 4 टेबल स्पून बेशन इसमें दाल रहे हो और इसे हम अच्छी से मिला लें पहले हम बेशन को ऐसी सुखा ही मिला लें और बात में थोड़ा सा पानी आड़ करेंगे अगर पानी की जरुरत पड़े तो इस तरह से हमें बेशन को पत्तों में मिलाना भी है और वह साथ हमएं पत्तों को फवास आतों से करच भी carried out हैं長rone कैट तो आप देख सकते हो पालक फर बेशन की Coating नहीं आया है, तब इसमें और मैं दो चमज बेशनी आड़ कर रही हो, और साथ ही साथ हमें से मिलाते रहेंगे, तो इस तरह से, तो अब मैं और थोगा सा बेशन आड़ करूंगे क्योंकि पालक ज्यादा लग रहा है और बेशन थोड़ा कम ही लग रहा है तो इस तरह से पालक के पत्ते बेशन में अच्छे से कोट हो चुके हैं अब हम थोगा सा पानी दाल कर इसका गूल बना लेंगे पानी हमें बिल्कुल थोड़ा थोड़ा ही दालना है अगर आप चाहो तो इसको टेबल स्पून से क्योंकि हमें बेशन का गूल बनाने में सिर्फ दो या तीन टेबल स्पून ये पानी लगता है तो इस तरह से मैंने इसे मिक्स कर लिया है अब बेशन का अच्छे से गूल बन चुका है तो आप देख सकते हो बेशन इस तरह से हो जाना चाहिए पालक के अंदर अब हम पकोड़े बनाएंगे तो परफेक्ट पकोड़े बनने के लिए बेशन पालक में परफेक्ट होना चाहिए इस तरह से तो अब हम पकोड़े बना लेंगे तो तेल मैंने गरम कर लिया है फुल फ्लेम पर अभी हमें फ्लेम फुली रखना है जब तक कि ये एक साइट से सिखते नहीं है तब तक और बाद में इसके फ्लेम करना है हमें कम और कम फ्लेम में इसे अच्छे से होने लेना है जिससे कि अंदर से भी पक जाएंगे और उपर से क्रिश्व बन जाएंगे तो देखिए इस तरह से मैंने सब पकोड़े को डाल दिया है पकोड़े नीचे से सिखने के बाद उपर आ जाते है तब इसे हमें हिलाना है और इसे हिला कर हमें ग्यास की फ्लेम करना है लोटू मीडियम करना है और उस पर इसे हमें अच्छे से फ्राइ कर लेना है पकोड़े की एक बैश तलने में मुझे तीन से चार मुट लग चुके है तो इस तरह से अगर आप भी बनाऊंगे तो पकोड़े बहुत ही करारी बने तो अभी यह हुई नहीं है इसका कलर आ चुका है तो अब हम इसे निकाल लेंगे आप देख सकते हो पकोड़े कितने करारे बने हैं तो इसी तरह से हम खेल्दी पकोड़े बनाकर रेडी कर सकते हैं पालक के हमने इसमें ना सोडा एड किया है और ना ही चावल काटा पर बह अंदर से थोड़ी से सॉप्ट तो इसी तरह से आप भी बनाकर इस बारिश के मौसम में एंज्योई कर सकते हो पकड़ों को तो इसी तरह से मिलते हैं नई रिस